ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी गोभी आलू की सब्जी, सूखी सब्जी है ये। और इसमें देखिए इस तरीके से आप बनाएंगे ना तो आपकी गोभी भी बिल्कुल मैशी मैशी नहीं होगी, बहुत यम्मी बहुत टेस्टी, देखने में ही कितनी यम्मी लग रही है। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देख सकते हैं गाइस, हमने ले ली है अपनी गोभी। तो इसके हम फूल जो हैं वो अलग से निकाल लेंगे, ठीक है। ये गोभी तीन से चार लोगों के लिए हम बनाने जा रहे हैं। तो देख सकते हैं हाफ फूल कट कर लिया है, निकाल लिया है। तो इसको अच्छे से वॉश कर लिया है साफ पानी से। और वो देखिए गाइस, जब तक पानी हमने रख दिया बॉयल करने के लिए, तो इसका ये देखिए मसाला जिसका हम पेस्ट बनाएंगे। तो टमाटर, लहसुन की कलियाँ, प्याज, एक इंच अदरक का टुकड़ा, इनका हम बना लेंगे पेस्ट। तो ये देख सकते हैं गाइस, हमने पेस्ट बना करके रख लिया है। तो चलिए देखिए पानी जो हमने रखा था वो भी बॉयल हो चुका है। तो इसमें हम ऐड करेंगे नमक एक स्पून के करीब, और ऐड करेंगे इसमें हम अपनी गोभियाँ, ठीक है। जो गोभी की हमने फ्लावर्स तोड़ कर रखे हैं बस वही ऐड कर देंगे। इससे दो कारण होंगे, एक तो गोभी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी, दूसरी बात यह है कि गोभी में जो कीड़े मकोड़े या जो डर्ट होगी वो सारी की सारी निकल जाएगी। तो इसी इसीलिए हमें ये काम करना होता है। तो देखिए हमने निकाल ली है अपनी गोभी, ठीक है। इसको निकाल कर रख लेंगे अलग साइड में और फिर बनाएंगे हम इसकी सब्जी। तो देखिए तो बहुत यम्मी बहुत टेस्टी ढाबा स्टाइल बनती है। तो देख सकते हैं ये गोभी हमने कर ली है एक बर्तन में, और उसी में हमने आलू चार से पाँच आलू रख लिए हैं कट करके। तो देख सकते हैं आप किस तरह से आलू कट किए हैं। और ये मसाला जो हमने प्याज लहसुन का पेस्ट बनाने के लिए रखा था वो भी पेस्ट बना लिया। तो चलिए डालते हैं इसमें थोड़ा सा ऑयल, पाँच से छः स्पून के करीब ऑयल हमने डाल दिया है इसमें। अब इसमें हम अपना गोभी और आलू को हल्का सा फ्राई करेंगे, रोस्ट करेंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस, इस तरह से हम कर लेंगे इसको फ्राई। आप थोड़ा सा ज़्यादा फ्राई करना चाहते हैं थोड़ा सा ज़्यादा फ्राई कर सकते हैं, मगर हम थोड़ा सा ही फ्राई करेंगे। तो देख सकते हैं इस तरह से चलाते हुए हम करेंगे इसको फ्राई, जैसे कि आलूओं पर और गोभी पर हल्का सा एक लेयर आ जाए फ्राई होने का। तो ये देख सकते हैं गाइस हमारी फ्राई हो चुकी है। इसको हम अलग निकाल कर साइड में रख लेंगे इस तरह से। ये देखिएगा इस तरह से निकाल करके हम रख लेंगे, ठीक है। अब इसमें डालेंगे हम ज़ीरा उसी बचे हुए ऑयल में। जीरा हमारा भुन चुका है, तो जो पेस्ट हमने बना करके रखा था उसको हम इसमें ऐड करेंगे। ये वही पेस्ट है, प्याज, अदरक, लहसुन और टमाटर का पेस्ट, तो वही हम ऐड करेंगे इसमें। तो इसको फ्राई कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे ड्राई इंग्रेडिएंट यानी ड्राई मसाले। तो ये देख सकते हैं हल्दी पाउडर हाफ टेबल स्पून, धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून, लाल मिर्च पाउडर स्वाद के अनुसार, जितना तीखा खाते हो या फिर हल्का तीखा खाते हो तो उस हिसाब से यूज़ करें। लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, ये तीखा नहीं होता है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है सब्जी का, ग्रे ग्रेवी का, इसलिए यूज़ करते हैं। तो हम आपको ढाबा स्टाइल बता रहे हैं। नॉर्मल हम जब घर में रेसिपीज़ बनाते हैं तो उसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर नहीं यूज़ करते हैं। जब कोई त्यौहार आता है या फिर कोई गेस्ट आने वाला होता है तब यूज़ करते हैं, ज़्यादातर ऐसे नहीं हो, नॉर्मल में नहीं यूज़ करते हैं। तो देखिए मसाला हमारा भुनने लगा है, तो अब इसमें डाल देंगे एक स्पून मलाई, जो कि हमारे घर की मलाई है। दूध को जब हम बॉयल करते हैं और उसके ऊपर एक मोटी सी परत मलाई की जम जाती है फ्रिज में रखने से, तो बस वही मलाई हमने यूज़ कर ली है। तो इसको मिक्स करते हुए इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। तो इतना पकाना है कि ये ऑयल और जो ये हमने मलाई डाली थी उसकी घी, उसका जो घी है वो रिलीज़ होने लगे, इतना हमें कुक करना है। तो ये देख सकते हैं गाइस, लगभग लगभग ये देखिए यहाँ पर देख सकते हैं कि ऑयल निकल रहा है। तो इसमें अब हम क्या करेंगे, अपना ऐड करेंगे पानी। पहले ऐड करेंगे सब्जी, ये देख सकते हैं। अब इसको हम मिक्स कर चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, ये देख सकते हैं गाइस। अब इसमें हम डालेंगे एक बाउल के करीब पानी, क्योंकि गोभी आलू हमारे कुक हो जाएं पूरी तरह से, तो इतना हमें पानी ऐड करना है। और बहुत सूखी नहीं तो बहुत ग्रेवी वाली भी नहीं, ऐसी नॉर्मल सब्जी हम बनाएंगे। तो ये देख सकते हैं नॉर्मल चीज़ों से नॉर्मल यम्मी सी सब्जी बना करके तैयार करेंगे। तो ये हमने डाल दिया है और अब हम इसे कुक कर लेंगे ढक करके। तो ये देख सकते हैं इस तरह से ढकेंगे और अच्छे से पकने तक कुक करेंगे। तो बीच बीच में हम ऐसे चलाते भी रहेंगे जिससे कि हमारी सब्जी तली में चिपके नहीं और अच्छे से पक जाए, बन जाए। तो ये देख सकते हैं ये गाइस पूड़ी, पराठा, चपाती, राइस किसी के साथ भी आप खाएं तो बहुत टेस्टी सब्जी लगती है। तो ये देख सकते हैं गाइस हमने इसमें अपना ऐड किया हुआ है गरम मसाला और अब ऐड करेंगे हरी धनिया, इसको मिक्स कर देंगे और फिर हम करेंगे इसको सर्व। तो चलिए सर्व करते हैं। ये देख सकते हैं गाइस अपना गोभी के आलू की यम्मी सी सब्जी बना करके तैयार कर दी। जो बच्चे गोभी और आलू बिल्कुल नहीं खाते हैं ना, इस तरह से आप सब्जी बना करके तैयार करेंगे ना तो बच्चे एकदम उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। इतना टेस्टी, इतना यम्मी बनकर आती है ये सब्जी। पूड़ी, पराठा, चपाती, नान या फिर आप राइस के साथ, आप किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत यम्मी टेस्टी हमारी ये सब्जी बनती है, देख सकते हैं।
कितने अच्छे से बन करके आई है। अब इसके ऊपर हम हरी धनिया और थोड़ी सी डाल रहे हैं क्योंकि हमें हरी धनिया बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और सब्जियों में ये अच्छी भी लगती है हरी धनिया। तो हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो like, subscribe and share. Thank.